Hello everyone and once again welcome to W S Q Tech programming channel. Guys मैं हूं भागीरथ गिरी और इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं C S S grid properties के बारे में। grid क्या होता है गाइज, पहले मैं आपको बता देता हूँ। grid का मतलब होता है किसी चीज को बॉक्सेस में, मतलब रोज और कॉलम्स में डिवाइड करना grid कहलाता है। यानी आप चाहते हो कि कोई आपका एक डिजाइन है जिसके अंदर कुछ रोज हो कुछ कॉलम्स हो, तो ये सारे grid कहलाते हैं। जैसे आपने एक्सेल सीट्स वगैरह देखी होगी, उनमें grids होते हैं, रोज और कॉलम्स होते हैं। तो ऐसा कुछ अगर हमें अपने वेब पेज पर बनाना है तब हम क्या कर सकते हैं, grid C S S properties का यूज कर सकते हैं। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस जो जो करने वाले हैं प्रॉपर्टीज वो बता देता हूँ मैं आपको। सबसे पहले आप यूज करोगे डिस्प्ले grid. जैसे डिस्प्ले इनलाइन ब्लॉक होता है, डिस्प्ले ब्लॉक होता है, डिस्प्ले इनलाइन होता है, उस तरीके से डिस्प्ले grid प्रॉपर्टी है जो आ, अंदर के बॉक्सेस को एज अ grid ट्रीट करती है। फिर बात करेंगे grid टेम्पलेट कॉलम्स की, कितने कॉलम्स आपको चाहिए और जो कॉलम्स आपको चाहिए उनका कितना गैप होना चाहिए, नहीं वो कॉलम्स की विड्थ कितनी होनी चाहिए, ये हम डिसाइड करेंगे। उसके बाद हम लोग बात करेंगे कि जो grid के अंदर कॉलम्स हैं उनके अंदर गैप कितना होना चाहिए, रोज के अंदर गैप कितना होना चाहिए, और फिर बात करेंगे grid की गैप की शॉर्ट एंड प्रॉपर्टी के बारे में। आ, तो सबसे पहले मैं एक फाइल बनाता हूँ इधर और उस फाइल के अंदर मैं आपको समझाऊंगा। तो एक न्यू फाइल बना लेता हूँ grid dot H T M L नाम से, और इसके अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि grid कैसे वर्क करता है। इसको मैं ओपन कर लेता हूँ टेक्स्ट एडिटर पर, और टेक्स्ट एडिटर पर मैं इसको बना दूंगा html का डॉक्यूमेंट। तो ये html document हो जाएगा मेरा, और इसके अंदर हम लगाएंगे इंटरनल css. तो यहाँ पर लगाएंगे स्टाइल टैग, और स्टाइल टैग के अंदर हम यहाँ इंटरनल css mention करेंगे। उससे पहले मुझे क्या करना होगा, उससे पहले मुझे बनानी होगी एक डिव, और डिव के अंदर मेन उसको क्लास दे दी। आ, तो गाइज ये तो हमारा बाहर का स्ट्रक्चर बन रहा है। अभी मैं बाहर का स्ट्रक्चर यानी बाहर की विड्थ हाइट दे के एक बॉक्स को मैं पहले आपको दिखाऊंगा कैसा दिख रहा है, और फिर उसके अंदर हम लोग काम करेंगे grid का। तो पाँच सौ ये six hundred by seven hundred six hundred का बॉक्स बना देता हूँ। तो ये मेरी विड्थ हो जाएगी, हाइट हो जाएगी। बॉक्स की आप साइज कुछ भी ले सकते हो आपके अकॉर्डिंग, क्योंकि अभी हम लोग सिर्फ प्रैक्टिस मोड पे हैं। और बॉर्डर दे दूंगा, और बॉर्डर के अंदर टू पिक्सल्स की रेड सॉलिड बॉर्डर दे देता हूँ। तो अब देखते हैं कि ये हमको कैसा दिख रहा है पहले, और ओपन करता हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पर एक बॉक्स दिख रहा है। इस बॉक्स को पहले एग्जैक्ट बीच में ले आता हूँ मैं, तो इधर लगा देंगे मार्जिन और मार्जिन ऑटो। तो इससे क्या होता है कि बॉक्स एग्जैक्ट बीच में आ जाता है। तो मार्जिन ऑटो से आपका बॉक्स एग्जैक्ट बीच में आ जाएगा। अब इसके अंदर जो डिव्स होगी उनकी बात करेंगे हम लोग। तो इसके अंदर जो डिव्स होगी आ, मैं यहाँ से बना देता हूँ डिव, और मल्टीपल मैं डिव्स बना दूंगा और उनके अंदर मैं कुछ कंटेंट लिख दूंगा। तो वन टू थ्री और इस तरीके से जितनी मेरी डिव्स बनी है एक बार मैं डिव्स लिख देता हूँ, और फिर जैसे नीड होगी और डिव बना देंगे हम। तो ये सेवन डिव्स है। तो अभी देखते हैं कि ये सेवन डिव्स मुझे कैसी दिख रही है, और यहाँ पर देखता हूँ तो आपको सेवन डिव्स कैसी दिख रही है, एज अ यहाँ से एज अ कॉलम दिख रही है, एज अ रो दिख रही है। हमको इसको एज अ कॉलम ट्रीट करना है। तो हम लोग क्या करेंगे, पहले इस डिव को थोड़ी सी स्टाइलिंग देते हैं। तो डॉट मेन के अंदर डिव, और आपको इसके अंदर स्टाइलिंग देनी है। तो आप क्या करोगे, एक हाइट दे दो यहाँ पर, और हाइट के अंदर सपोज मैं मेंशन कर देता हूँ इधर से ये होनी चाहिए हंड्रेड पिक्सल्स की, तो हंड्रेड पिक्सल्स की हाइट दे देता हूँ। तो आप देख रहे हो थोड़ा सा दूरी आ गई सब में। और इनको मैं आ, कुछ पैडिंग दे देता हूँ। तो पैडिंग से हम लोग इसको बना देते हैं थोड़ा, और पैडिंग के अंदर मैं फिफ्टी पिक्सल्स की पैडिंग देता हूँ, और फिफ्टी पिक्सल्स की पैडिंग के बाद इसको एक बैकग्राउंड दे देते हैं अपन, और बैकग्राउंड के अंदर कलर दे देता हूँ मैं एक्वा कलर। तो अब दिखेगा हमको कि किस तरीके के बॉक्स दिख रहा है, और ये कुछ इस तरीके के बॉक्सेस दिख रहे हैं। हम लोग इसकी हाइट भी हटा देते हैं, तो पैडिंग की वजह से ये चारों तरफ से बना हुआ रहेगा बॉक्स। और अभी आप देख रहे हो इसने पूरी की पूरी रो ले रखी है। ये कैसे पता चलेगा, अगर मैं इनको मार्जिन टॉप से दूं थोड़ा सा, आपको पता चलेगा कि यहाँ पर सारे बॉक्सेस ने थोड़ी थोड़ी सी जगह लेकर एक पूरी रो ले रखी है। आप देख सकते हो एक पूरी रो, दूसरी रो, तीसरी रो, इस तरीके से पूरी की पूरी रोज ले रखी है। बट मुझे ये पूरी की पूरी रोज नहीं देनी है इनको, तो इस केस में मैं यहाँ पर यूज करूंगा इनको एज अ grid. तो इसके पेरेंट में आपको देना होगा डिस्प्ले और grid. तो डिस्प्ले grid से क्या होगा, ये अंदर वालों को एज अ grid ट्रीट करेगा। तो डिस्प्ले grid दे दिया मैंने, और अब ये एज अ grid ट्रीट करेगा। बट कब करेगा, जब आप इसको बताओगे कि कितने कॉलम्स होने चाहिए। तो उस केस में आप यहाँ पर दोगे grid टेम्पलेट कॉलम्स, और grid टेम्पलेट कॉलम्स में आपको डिसाइड करना होता है कि कितने कॉलम्स होने हैं। तो जितनी बार आप लिखोगे, सपोज हंड्रेड पिक्सल्स मैं तीन बार लिखता हूँ, hundred pixels, hundred pixels, hundred pixels, तो ये क्या करेगा, हंड्रेड पिक्सल्स के तीन कॉलम्स बना देगा। ये आप देख रहे हो हंड्रेड पिक्सल हंड्रेड पिक्सल्स के, फिर नीचे तीन कॉलम, फिर इस तरफ तीन कॉलम। तो इसने क्या किया, हंड्रेड हंड्रेड पिक्सल्स के तीन कॉलम बना दिए। सपोज मुझे थोड़े और बड़े कॉलम्स चाहिए तो वन फिफ्टी वन फिफ्टी के बना देता हूँ, तो ये वन फिफ्टी वन फिफ्टी के तीन कॉलम्स बन जाएंगे। तो आप देख रहे हो तीन कॉलम्स बन गए, one fifty one fifty one fifty के। जैसे ही तीन कॉलम खत्म हो जाते हैं ये नीचे वाली लाइन में आ जाता है। आपको लगता है कि एक कॉलम और चाहिए, आपको ऊपर ही चाहिए, तो आप यहाँ पर चौथा आर्ग्यूमेंट एक और पास कर दो और इधर आप लिख दो वन फिफ्टी। तो इस तरीके से क्या होगा, चार कॉलम्स बन जाएंगे। अब आप देख रहे हो चार वहां पर और चार यहाँ नीचे आ सकते थे, बट हमने क्या किया है, इधर स्पेस बच रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक कॉलम कम है। तो मैं एक कॉलम और बना देता हूँ और इस कॉलम को मैं दे देता हूँ यहाँ से एट। तो ये एट्थ कॉलम आपको यहाँ पर और दिख जाएगा एक। और इस कॉलम के अंदर हम लोग इसकी फॉन्ट साइज बढ़ा देते हैं ताकि आपको फॉन्ट साइज भी विजिबल हो और दिखे अच्छे से कि ये वन टू थ्री अंदर लिखा हुआ है। तो आप देख सकते हो वन टू थ्री लिखा हुआ है। अब अगर मैं इनको बॉर्डर दूं तो आपको दिखेगा कि ये जो बॉक्सेस हैं वो कैसे बने हुए हैं, मतलब कैसे grid हमारी यहाँ पर काम कर रही है। तो इनको मैं बॉर्डर देता हूँ वन पिक्सल्स की और ब्लैक सॉलिड बॉर्डर देता हूँ ताकि आपको ये विजिबल हो जाए। तब आप देख सकते हो ये grids बनी हुई है। जैसे मैंने आपको कहा था रोज और कॉलम्स में डिवाइड होता है। और इधर आपको ध्यान रखना है इसका grid टेम्पलेट कॉलम क्या करता है, कॉलम्स डिसाइड करवाता है कितने कितने पिक्सल्स के कॉलम होने चाहिए, क्योंकि आपको यहाँ विड्थ नहीं देनी होती, कॉलम्स बताने होते हैं कि कितने के कॉलम्स होने आपके। तो grid टेम्पलेट कॉलम से हमने कॉलम्स बता दिए। अब अगर आप विड्थ नहीं देना चाहते सपोज, तो आप ऑटोमेटिकली भी इसको सेट करवा सकते हो। जैसे मुझे चार चाहिए तो मैं चार बार ऑटो लिख दूंगा तो ये क्या करेगा, चार कॉलम्स दे देगा। पहले मैं तीन के लिए बताता हूँ आपको। आप देख रहे हो तीन बार ऑटो लिखा तो ऑटोमेटिकली एडजस्ट करके मुझे तीन कॉलम्स दे देता है। तो ऑटोमेटिकली कैसे एडजस्ट करता है, ये करता है कि सेवन हंड्रेड विड्थ है टोटल, उसको थ्री से डिवाइड कर देगा, जितना आएगा वो एक एक कॉलम को मिल जाता है, फर्स्ट को, सेकंड को, थर्ड को मिल गया।
अब अगर एक और बार ऑटो लिख दूंगा तो ये क्या करेगा, एक और बना देगा और उनको ऑटोमेटिकली एडजस्ट करेगा। तो ये तो बात हो गई हमारी डिस्प्ले grid और डिस्प्ले grid के जो अगली प्रॉपर्टी है grid टेम्पलेट कॉलम्स की। तो अगर आप यहाँ पर एक और देते हो तो ये पांच कॉलम्स भी बनाकर दे देगा आपको और ये अपने आप अकॉर्डिंगली अरेंज कर देगा। अब हम लोग बात करते हैं कि मुझे चाहिए इन कॉलम्स के बीच में कुछ गैप। तो कॉलम्स के बीच में आपको गैप चाहिए तो आप क्या करोगे, grid कॉलम गैप यूज करोगे। तो grid कॉलम गैप से क्या होगा कि grid के कॉलम्स के बीच में गैप आ जाएगा। अब गैप कितना चाहिए, सपोज आपको टेन पिक्सल्स का चाहिए, तो आप देख रहे हो कॉलम्स के बीच में टेन पिक्सल्स का गैप आ चुका है। तो हर एक कॉलम के बीच में टेन टेन पिक्सल का गैप है। और लास्ट में आप देखोगे तो इसमें आपको खुद हैंडल नहीं करना पड़ता, वो देख लेता है कि लास्ट वाले कॉलम के आगे कोई कॉलम नहीं है तो उसको गैप कुछ नहीं देना उस तरफ से, फर्स्ट वाले के आगे कोई नहीं है तो उसको गैप नहीं देना। गैप कहाँ देना है, एक और दो कॉलम्स के बीच में, दो और तीन के बीच में, तीन और चार के बीच में। तो इस तरीके से हमारे गैप आ जाता है और जो विड्थ है वो अपने आप अरेंज होती है, मतलब जो विड्थ है वो अपने आप अरेंज हो जाती है। अगर मैं यहाँ से एक ऑटो हटा दूँ तो ये क्या करेगा, अपने आप अकॉर्डिंगली अरेंज कर देगा। तो आप देख रहे हो ये हो चुकी है सारी अरेंज। और इधर से मैं एक और बना देता हूँ नाइन, तो डिव नंबर नाइन हो जाएगी ये। और गाइज यहाँ से हमने क्या किया हुआ ये भी आपको समझना है, मेन के अंदर मैंने डिव टारगेट की है इसलिए सब पे एक ही क्लास लग जाती है। तो मेन के अंदर जितनी भी डिव्स है सारी एक साथ टारगेट हो रही है और सारी के ऊपर एक ही क्लास लग रही है। तो आपके पास नाइन बॉक्सेस आ चुके हैं और इसमें हमने बहुत स्पीडली बनाया। अगर इसको मुझे फ्लोट से बनाना होता, मार्जिन देना होता और मार्जिन लेफ्ट राइट, ये सारी चीज़ें अरेंज करनी पड़ती, बट यहाँ पर आप देख रहे हो बहुत कम प्रॉपर्टीज में ये एक स्ट्रक्चर मेरे पास बन के रेडी हो चुका है। अब अगली बात करते हैं हम लोग grid और grid के अंदर रोज के गैप की। तो grid कॉलम गैप जैसे होता है वैसे grid का रो गैप भी होता है। तो grid के रो में आपको गैप देना है, रोज में गैप देना मतलब पहली रो, दूसरी रो और तीसरी रो। तो मैं आपको बता देता हूँ वन टू और थ्री एक रो में, फोर फाइव सिक्स एक रो में और सेवन एट नाइन एक रो में। इनके बीच में आपको गैप चाहिए तो इनके बीच में गैप के लिए आप क्या करोगे, टेन पिक्सल्स, और आप देख रहे हो इनके बीच में भी गैप आ चुका है। और आपको गैप बढ़ाना है तो आप यहाँ से गैप बढ़ा सकते हो और हाइट जो है वो ऑटोमेटिकली अरेंज हो जाती है। सपोज आप चाहते हो कि बॉर्डर से भी थोड़ा सा वो दूर आए तो आप क्या करो, पेरेंट में चलो और पेरेंट में यहाँ से पोजीशन लगा दो टेन पिक्सल्स की, पैडिंग लगा दो। तो ये पैडिंग क्या करेगा, चारों तरफ से टेन पिक्सल्स की पैडिंग दे देगा। पोजीशन नहीं, हम लोग पैडिंग यूज कर रहे हैं और चारों तरफ से आपके पास ये पैडिंग आ चुकी है। अब बात करते हैं इसकी शॉर्ट एंड प्रॉपर्टी के बारे में। मैंने आपको कहा था कि हम लोग लास्ट में शॉर्ट एंड प्रॉपर्टी की बात करेंगे। तो शॉर्ट एंड प्रॉपर्टी में मैं क्या करूंगा, यहाँ से लिखूंगा grid और grid के अंदर सीधा गैप, और गैप में आपको मेंशन करना होता है दो वैल्यूज। तो यहाँ से मैं लिखता हूँ टेन और थर्टी पिक्सल्स। तो आप देखोगे कि आ, ये रोज को कितना देता है, पहला वाला किसके लिए है, रो के लिए, और दूसरा वाला किसके लिए, कॉलम के लिए। यह है शॉर्ट एंड प्रॉपर्टी। दोनों जो ऊपर प्रॉपर्टीज है उनको एक ही बार में मैंने यूज कर लिया। सपोज यहाँ से बढ़ाता हूँ तो आप देखोगे कि रोज के बीच में गैप बढ़ रहा है। तो पहली वाली रो के लिए और दूसरी वाली कॉलम के लिए, अगर आपको कॉलम का गैप बढ़ाना है आप कॉलम का गैप बढ़ा सकते हो। और इस तरीके से बहुत फास्ट आप इस तरीके के कॉलम्स बना सकते हो, इस तरीके के grids बना सकते हो और बहुत ही कम प्रॉपर्टीज यूज करनी है। अब इनके अंदर आपको जो भी बनाना है आप बनाओ। अगर वन टू थ्री की जगह आपको कोई इमेज देनी थी तो आप इमेज भी इसके अंदर रख सकते हो। तो इस तरीके का इमेज की गैलरी बनानी है तो वो भी बना सकते हो और बहुत स्पीड से बना सकते हो आप। आ, तो गाइज नेक्स्ट वीडियो में भी मैं आपसे बात करूंगा grid के बारे में और grid के अंदर दो कॉलम्स को एक कैसे बनाए, जैसे वन और टू है तो वो पूरा एक बन जाए, और जैसे अपने लास्ट के सेवन और एट है तो वो एक बन जाए। तो इस तरीके की और प्रॉपर्टीज हैं जो हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। सो I hope guys आपको grid का कंसेप्ट समझ में आ गया होगा और इस तरीके के grids कैसे बनते हैं ये भी आपको अच्छे से पता चल गया होगा। That's it for this video, thank you so much for watching.